एक दम ब्रिलियंट धाकर एटिट्यूड बोलते हैं ना वैसा ही एटिट्यूड बोल सकते हैं मेरे भाई ब्रिलियंट कंगना रानावत के बारे में बात करते हैं दोस्तों तेजस का जो ट्रेलर है देखो भाई अब एक सीधी बात बोलता हुए आप पर ओडियंस पर इतनी बहतरिन फिल्म को सपोर्ट करेंगे या नहीं यह तो भगवानी जाने लेकिन भाई वो टीजर बोलो या फिर ट्रेलर बोलो एक अलग यार वो जो रोल है ना वो कंगना को ही सूट करता है और दूसरी बात मैं कहूंगा यह जो बॉडर टू का सिलेक्शन चल रहा है ना निवेज बात करते हैं तेजस्त के बारे उम्मीदें बहुत है बहुत ही बहतरीन ट्रेलर है एक जज़बा दिखाता है और मैं तो इसको बोलूँगा उरीद सर्जेगल स्ट्राइक जैसा ही सम्हाव एक फील आता है पार्ट टू बोल सकते हैं उसको पार्ट टू नहीं पीज़बा नहीं कि एक यही रहता है बोलते हैं कि एक अलगी स्टाइल चाहिए इसके लिए तो वह एक स्वैग है और सिर्फ स्वैग वगरा की भी बात नहीं है जब भी एमोशनल क्यारेक्टर यह कैरेक्टर मुझे लगता है कि फिल्म में भी एक तरीके से जब जब शेय इस प्राइसर घेल सब्सक्रा pleins बहुत हैं व इंग्रिधार पर सीरियश आरपने पना रिना अंग पर यहे लोगग सौल मॽ्त एग्ला ऑग दना की वह बाइब अब पारे बॉक्स ऑफिस हैं आप मैं तो अब भी देखा हूँ आजक तक तो यही देखते हैं कि एसी फिल्में अच्छी काम मतलब कामगिरी करती है इसा काम बहतरीन करती है और अक्षे कुमार जी भी ऐसे फिल्में आज तक करते आये हैं तो यार अक्षे गुमार जैसा एक बोलते ना जजबा मुझे लगता है अक्षे गुमार के फैंस को तो भाई बहुत ज्यादा पसंद आएगी ये फिल्म जो रियल देज भगते भाई उसको तो आएगी पसंद ऐसा नहीं है मज़ा आ गया वाई आपको कैसा लगाई ट्रेलर जरूर बता ही है पांच में सब पांच स्टार दूंगा मैं